आज हम बेसन के पेड़े बनाने वाले हैं जो कि बहुत ही कम सामग्री में और बहुत ही कम समय में बनकर तैयार हो जाते हैं। जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन करे आप इन्हें बहुत ही आसानी से अपने घर में बना सकते हैं। आज ये पेड़े हम एकदम नई तरीके से बनाने वाले हैं जिससे जो इनका फ्लेवर है वो काफ़ी खिल कर आएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये मिक्सी ले ली है, इसमें हम डाल रहे हैं आधा कप नारियल का बुरादा। अगर आप नारियल का बुरादा नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसकी जगह काजू डाल सकते हैं, बादाम डाल सकते हैं। और इस नारियल के बुरादे में हम डालेंगे एक कप दूध। ये मैंने फुल क्रीम दूध लिया है। अब इन दोनों को हम मिक्सी में अच्छे से चला लेंगे और इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे। तो ये दूध और नारियल का मिक्स हमने तैयार कर लिया है, इसे अभी हम साइड में रखते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये कढ़ाई चढ़ा ली और कढ़ाई में हम डाल रहे हैं चार चम्मच देसी घी। घी को हमने गर्म कर लिया है। अब इसमें हम बेसन डालेंगे। बेसन मैंने यहाँ पर एक कप लिया है। फ्लेम को हम लो रखेंगे। लो फ्लेम पर ही हम बेसन को भूनेंगे। बेसन को हमें हल्का कलर चेंज होने तक भून लेना है। ये देखिए घी इसमें अभी आपको काफ़ी कम लग रहा होगा, लेकिन जैसे जैसे बेसन भुनेगा घी छोड़ना ही स्टार्ट कर देगा। ये देखिए बेसन ने घी छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। इसका मतलब है कि बेसन अब अच्छे से भुन गया है। इसे मैंने चार पाँच मिनट तक अच्छे से भून लिया है। घी अगर आप इसमें ज़्यादा डालेंगे तो ये थोड़ा पहले भी भुन सकता है। अब इसमें हम चीनी डालेंगे। ये मैंने तीन चौथाई कप चीनी ली है। चीनी आप अपने अकॉर्डिंग थोड़ी कम या ज़्यादा ले सकते हैं। मैंने इसमें पिसी हुई चीनी का इस्तेमाल किया है, आप भी पिसी हुई चीनी का इस्तेमाल ही करें या फिर आप भूरा भी ले सकते हैं। चीनी को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हमने जो नारियल और दूध का मिक्स बनाकर रखा था तब वो भी हम इसमें डाल देंगे। आप चाहें तो नारियल और दूध ऐसे भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन इस तरीके से मिक्स करके डालने से जो इसका फ्लेवर होता है वो काफ़ी अच्छा आता है पेड़े का। लो फ्लेम पर ही हमें ये मिठाई बनानी है। अब इस मिक्स को हमें तब तक पकाना है जब तक ये पैन ना छोड़ने लगे। बहुत ही जल्दी पैन छोड़ने लगता है क्योंकि इसमें हमने नारियल का बुरादा भी डाला है, तो इसे सेट होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। ये मिठाई हम बिना चाशनी के बना रहे हैं, इसलिए अगर कोई बिगनर भी है जिसे अच्छे से कुकिंग नहीं आती है वो भी ये मिठाई आसानी से बना लेगा। ये देखिए मिक्स हमारा ऑलमोस्ट रेडी है। तो इसमें अब हम फ्लेवर के लिए इलायची डाल देंगे। तो यहाँ मैंने तीन से चार इलायची कूट के लिए है, ये मैं इसमें डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसमें केसर के धागे डाल सकते हैं या फिर कोई और फ्लेवर दे सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो।
फ्लेम को अब हम बंद कर देंगे और इलायची को इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे। आप चाहें तो इस स्टेज में इसमें तीन से चार चम्मच मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं, जिससे इसका टेस्ट थोड़ा सा और बढ़ जाएगा। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे। उसके बाद हम इसके पेड़े बनाएंगे। अब जो ये मिक्स है ये ठंडा हो गया है, तो अब हम इससे पेड़े बनाएंगे। पेड़े बनाने के लिए थोड़ा थोड़ा हम दो लगभग नींबू के आकार का अपने हाथ में ले लेंगे और इससे हम पहले गोला बनाएंगे। गोला बनाने के बाद इसे हम इस तरीके से सिलेंडर की शेप देंगे और फिर इसको हम दबा लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमारा जो पेड़ा है ये बनकर तैयार हो गया है। इसी तरीके से हम बाकी के पेड़े भी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये पेड़े अब हमने सर्व कर लिए हैं। ये देखिए देखने में कितने सुंदर दिख रहे हैं और इन्हें बनाना भी बहुत ही आसान है। जब भी मन करे आप इन्हें बनाकर खा सकते हैं।